हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे Federal Bank की। Federal Bank जो कि ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट होता हुआ नजर आ रहा है और किस लेवल के ऊपर ये सपोर्ट ले सकता है, क्या नीचे के लेवल्स हैं और कहां पर हमें लेना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए, उस सब के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं चार्ट के अंदर स्ट्रेंथ है या नहीं और कैसा वीकली चार्ट इसका दिखाई देता है। तो वीकली चार्ट पर देखिए 40.87 यानी चार्ट स्ट्रक्चर वीक है। एक जैसे मैंने बताया ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है। तो आप देखेंगे इस लेवल के ऊपर पहले भी इसने रेजिस्टेंस फेस किया था, इसके लेवल पे यहाँ पर स्टॉक पहुँचा भी नहीं, पहले ही रिजेक्ट होता हुआ नजर आया। फिर स्टॉक इस लेवल तक पहुँचता है, वहाँ पे फिर रिजेक्शन होती है। फिर यहाँ पर देखिए मल्टीपल टाइम्स जो है इस लेवल को इसने ट्रेंड लाइन को जो है टेस्ट किया है, उसके बाद स्टॉक जो है वीक होता हुआ नजर आया और नीचे के लेवल पे जा रहा है। जब एक लाइन को स्टॉक जो है एक लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता है तो उसके अंदर फिर करेक्शंस होती हुई नज़र आती है। और करेक्शन देखिए इस लेवल पे है कि आप देखेंगे यहाँ से स्टॉक ऊपर जा रहा है, फिर इस लेवल के ऊपर अगेन ऊपर इस लेवल के, तो इस टाइप की जो करेक्शंस हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर बन रही हैं। तो नीचे का लेवल आप क्लियरली देख सकते हैं, जो स्टॉक है बार-बार इस लेवल के आसपास टेस्ट कर रहा है। तो यहाँ पर टेस्टिंग किस लेवल पे है उसको ऊपर देखते हैं। और यहाँ पर देखिए अगर हम डेली चार्ट के ऊपर देखें तो इस टाइप से पूरा का पूरा स्टॉक जो है आपको दिखाई देगा। अगर वीकली चार्ट पे इसे थोड़ा सा मैं आपको इनलार्ज करके दिखाऊं, जैसे ऊपर तो मैंने आपको दिखाया कि जो इसकी रेजिस्टेंस लाइन है यहाँ पर है, बट नीचे देखिए एक सपोर्ट लाइन जो है इसकी यहाँ पर निकल कर आती है। बार बार इस लाइन के ऊपर इसने सपोर्ट लिया है, बट यहाँ पर देखिए यहाँ पर सपोर्ट जो है इसने ब्रेक कर दिया। अगर इसे थोड़ा सा इनलार्ज करके देखें वीकली चार्ट के ऊपर यहाँ पर सपोर्ट जो है ब्रेक कर चुका है। तो इतने लंबे टाइम तक जब इसने होल्ड करके रखा, जब देखिए 2020 के आसपास से है, ये मल्टी ईयर्स के जो चार्ट्स इस टाइप के होते हैं, जो सपोर्ट इस टाइप की होती हैं, और जब शेयर इस टाइप की सपोर्ट्स को ब्रेक करते हैं तब ये जो स्टॉक है वीक माना जाता है। और सेकेंडली ये जो सपोर्ट है आने वाले टाइम में अच्छा खासा रेजिस्टेंस की तरह काम करने लगती है और स्टॉक का जो है बढ़ना थोड़ा सा टफ हो जाता है थोड़े से टाइम के लिए। तो यहाँ पर अगर स्टॉक एक या दो दिन के अंदर रिकवर कर जाता है जो सपोर्ट लेवल को तो, तो अच्छा है, अदरवाइज फिर स्टॉक जो है थोड़ा सा नीचे जाता है। देखिए जैसे मैंने आपको नीचे की सपोर्ट दिखाई कि स्टॉक ने ब्रेक कर रखी है, यहाँ पर एक ब्रेकडाउन हुआ, उसके बाद देखिए मल्टीपल कैंडल्स इसके आसपास ही बनी है। तो अब हमें नीचे के लेवल्स पे कहाँ नज़र रखनी है, आप देखेंगे जो लो लगा रहा है 82.8 और यहाँ पर 82.7, यानी ये वाला जो लेवल है स्टॉक बार बार इसको टेस्ट कर रहा है 82.5 के आसपास के लेवल को, और उसका जो है नीचे नहीं जा रहा है, अभी इसको बेस बना रखा है। अगर इसको ये स्टॉक ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट लेवल जो आपका निकल कर आता है, अगर हम इसे थोड़ा सा इनलार्ज करें तो 80 का लेवल देखिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और उसके बाद 79।
तो अभी 82.5 के ऊपर आपको नज़र रख के चलना है। 82.5 को अगर स्टॉक ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है थोड़ा सा नीचे आता हुआ नजर आएगा और वो लेवल बनते हैं 79 रुपीज़ के। 79 जैसे आपने देखिए काफ़ी बार इसने टेस्ट किया है और 79 से फिर से बाउंस बैक हुआ है। तो यहाँ पर 82.5 को नीचे अगर ब्रेक देता है तो स्टॉक जो है 79 तक आता हुआ नज़र आ सकता है। बट ऊपर के लेवल के लिए अगर हम देखें टू आवर्स के टाइम फ्रेम के ऊपर किस टाइप से ये ट्रेड कर रहा है, इस लाइन के तो नीचे ट्रेड कर ही रहा है, ये तो एक वीकनेस अब हो चुकी है। बट ऊपर के लिए देखिए 87.5 के ऊपर ये स्टॉक जो है निकलता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर 87.5 का लेवल जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये शेप जो आप देखेंगे इस टाइप की जो शेप बन रही है ये थोड़ी सी डेंजरस होती हुई नज़र आ रही है। नीचे का लेवल 82.5 है, ऊपर का 87.5, इसके बीच में जब तक स्टॉक है तब तक ठीक है। अगर नीचे की 82.5 को ब्रेक कर देता है तो 79 के लेवल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। ऊपर के लेवल 87.5 को जब ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा तब स्टॉक जो है अच्छा मोमेंटम पकड़ सकता है, जो कि इसको 90 के 92 के लेवल तक ले जा सकता है। बट 92 के बाद फिर से एक अच्छा खासा इसके अंदर जो है रजिस्टेंस जोन है। तो सबसे पहले हम देखेंगे 87.5 को जो क्लोज करता है या नहीं करता है। तो अगर 87.5 को क्लोज करेगा, उसके ऊपर क्लोजिंग देगा, तो हम फिर से इसको रिव्यू करेंगे नेक्स्ट टारगेट के लिए। बट अभी 87.5 का ही हम टारगेट रख के चलते हैं कि वहाँ तक जो है स्टॉक अभी पहुँचता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, जिस हिसाब से इसकी अभी शेप बनती हुई नज़र आ रही है। ये जो शेप है इसके हिसाब से अभी 87.5 को टच करता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। नीचे के लेवल 82.5 को बिल्कुल आपको नज़र रख के चलना है। अगर आप इसमें किसी भी टाइप की ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इन लेवल्स को नज़र रखिए और लाइंस को ड्रॉ करके रखिए, तभी आप इसके अंदर पैसा कमा पाएंगे। थैंक यू, धन्यवाद।